गाइस अस्सलाम वालेकुम and welcome back to the another new video. आज की इस वीडियो को बहुत इम्पोर्टेंट होने होने वाली है। ये वीडियो बनाने का पर्पस सिर्फ हेल्प करना है, बिकॉज़ ये बहुत ज़रूरी होता है एक प्रेग्नेंट मॉम के लिए, उसके बेबी के लिए। तो आज की वीडियो का टॉपिक जो है which time sunlight is good for pregnancy. तो जो प्रेग्नेंट मॉम होती है उनके लिए sunlight लेना बहुत ज़रूरी होता है, एक माँ के लिए धूप लेना, बिकॉज़ धूप लेने से हमारे अंदर विटामिन डी लेवल जो है वो करेक्ट होता है, तो वो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। तो firstly make sure you you when you are pregnant and when you are breastfeeding, जब आप प्रेग्नेंट है और बच्चे को दूध पिला रही हैं, you and your child get some sunlight during the day. तो आपके बच्चे को और आपको ड्यूरिंग द डे डे में थोड़ी sunlight लेना ज़रूरी है, because this does not mean a staying outside all the day. पूरा दिन बाहर रहने की ज़रूरत नहीं है, as you do not want to increase your risk of skin skin की बीमारियों के, यानी ज़्यादा फुल डे धूप में रहने से स्किन की बीमारियां वगैरह हो सकती हैं। तो इसलिए आपको करना क्या है, बट जस्ट टेन मिनट्स, यानी आपको दस मिनट सिर्फ, just ten minutes of a expose arm और लेग्स। तो सिर्फ दस मिनट आपको धूप लेना है। कब लेना है वो मैं आगे बता रही हूँ। आपको अपने हाथों में, पैरों में सब जगह धूप लेना है। Arms and legs in sunlight between ten A M and three P M a day. सुबह में दस बजे या फिर दोपहर के तीन बजे आपको सिर्फ दस मिनट धूप लेना है अच्छी तरह आपके हाथों में, पैरों में वगैरह। इससे आपको विटामिन डी जो होता है वो अच्छी तरीके से मिलता है प्रॉपर। और हमारे लिए धूप लेना बहुत ज़रूरी होता है अपनी आँखों के लिए, विटामिन डी लेवल के लिए, बिकॉज़ आप दूध दही जो भी खाते हैं अगर आ, सन में यानी धूप नहीं लेते तो वो हमारे अंदर विटामिन डी में कन्वर्ट नहीं होता है। तो इसलिए दूध दही खाने के बाद ज़रिए अगर धूप लेते हैं तो वो विटामिन डी में कन्वर्ट होता है। तो ये हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। ये एक स्टडी में पाया गया है, मैं ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ, एक ये स्टडी में पाया गया है। और ये स्टडी कब हुई थी या नीचे डेट मेंशन है, आप देख लेना। ये एक pregnancy के रिगार्डिंग ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो मैं बता रही हूँ, बिकॉज़ मुझे जब मेरी pregnancy में ये सारी चीज़ें नहीं मिली थी यानी मुझे इस चीज़ की नॉलेज नहीं थी, तो मैं कहीं ना कहीं धूप बिल्कुल भी नहीं ले रही थी। तो मुझे पता चला था कि मेरे अंदर विटामिन डी की थोड़ी सी कमी है। फिर डॉक्टर ने मुझे सजेस्ट किया था कि आप अर्ली इन द मॉर्निंग जब सूरज निकलता है तो आपको सिर्फ पाँच से दस मिनट के बीच में सन का एक्सपोज करना है। तो उस वक्त मुझे पता चला था कि एग्जैक्ट हमें धूप में बैठने से विटामिन डी लेवल जो हमारा एकदम अच्छे से होता है। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरी ऑडियंस जो मेरी बहनें मेरे चैनल से जुड़ी हैं तो उन्हें विटामिन डी वगैरह की कभी कोई कमी ना हो, उनकी pregnancy हमेशा हेल्दी हो और उन्हें नॉर्मल डिलीवरी हो और सब कुछ उन्हें अच्छी तरीके से पूरी नॉलेज हो और प्रॉपर गाइडेंस हो। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे, यहाँ पर 19 अप्रैल 2013 में ये सर्वे हुआ था। वीडियो अच्छी लगी, छोटी सी वीडियो है तो do like share subscribe. Thank you for watching.